इन उपायों से प्रसन्न होते हैं विघ्नहर्ता गणेश जी, पूरी करते हैं सभी मनोकामना। हिंदू संस्कृति और किसी भी तरह की पूजा में भगवान श्री गणेश जी को सर्वश्रेष्ठ स्थान दिया गया है। किसी भी शुभ काम या पूजा को शुरू करने के लिए सबसे पहले गणेश जी की पूजा की जाती है। देवता भी अपने कार्य को बिना किसी विघ्न के पूरा करने के लिए गणेश जी की अर्चना सबसे पहले करते हैं। मान्यताओं के अनुसार गणेश जी की पूजा न केवल आपके कार्यों में आ रही अड़चनों को हटाती है, बल्कि आपकी हर मनोकामना को भी पूरी करती है। हम सभी के मन में कई सारी इच्छाएं होती हैं, इनमें से कुछ पूरी हो जाती हैं जबकि कुछ अधूरी ही रह जाती हैं। ऐसे में अपनी अधूरी इच्छा को पूरी करने के लिए आप गणेश जी के चरणों में जा सकते हैं। जी हाँ, विघ्नहर्ता गणेश जी को हमारे भाग्य का विधाता भी कहते हैं। इसीलिए अगर आपकी कोई ख्वाहिश अधूरी है और उसे पूरा करना चाहते हैं तो गणेश जी आपकी मदद ज़रूर कर सकते हैं। अपनी मनोकामना को पूरा करने के लिए गणेश जी को कैसे प्रसन्न किया जाए, तो आइए जानते हैं विस्तार पूर्वक। गणेश जी को खुश करने का सबसे आसान उपाय दुर्वा अर्पित करना है। दुर्वा गणेश जी को इसीलिए प्रिय है क्योंकि दुर्वा में अमृत मौजूद होता है। गणपति अथर्व शीर्ष में कहा गया है कि जो व्यक्ति गणेश जी की पूजा दुर्वाकुर से करता है वो कुबेर के समान हो जाता है। गणेश जी को कम से कम 21 दूब, 2 शमी और 2 बेलपत्र चढ़ाया जाता है। तुलसी जी गणेश जी को नहीं चढ़ाई जाती। बता दें, विघ्नहर्ता गणेश जी को खुश करने का सबसे अच्छा रास्ता माँ-बाप की सेवा करना है। गणेश जी उसे ही अपनी भक्ति प्रदान करते हैं जो अपने माता-पिता और सास ससुर की सेवा करता है, बुजुर्गों का सम्मान करता है, तीर्थ यात्रा आदि माता-पिता और सास ससुर जी के साथ ही करता है। इसके अलावा वृक्ष लगाने वालों से भी गणेश जी बेहद प्रसन्न होते हैं। अपने जीवन काल में कम से कम 108 वृक्ष लगाएं और उन्हें संतान की तरह पालें, बड़ा करें। गणेश जी इन कार्यों से अति प्रसन्न होते हैं।
गणपति बप्पा को लड्डू खाना बेहद पसंद है। ये उनके प्रिय व्यंजनों में से एक है। अगर आपके मन में कोई भी ख्वाहिश है तो आप गणेश मंदिर जाकर विघ्नहर्ता को लड्डुओं का भोग लगा सकते हैं। मूंग की दाल के लड्डू गणेश जी को बहुत प्रिय हैं। घर में ही पूजा करें तो पूजा के पूरा होने के बाद 21 में से 15 लड्डू पंडित जी को दक्षिणा सहित दान कर दी। दक्षिणा नहीं दी तो श्री कथावाचक और श्री ज्योतिषी को ही आपका पुण्य प्राप्त हो जाएगा। सुबह गणेश जी के बारह नाम जपते हुए ही उठें। जो नासिका चल रही हो वहीं पैर गणेश जी कहते हुए रखें। नहाने के बाद सबसे पहले गणेश जी को जल उत्तर दिशा में अर्पित करें। जल को जल में ही अर्पित करना है, यानी आप जिस जगह जल चढ़ाएं वहां या तो कोई गमला रख दें या पहले से ही पानी को गिरा दें। इसके बाद ही पूर्व में सूर्य नारायण और दक्षिण दिशा में अपने पितरों को जल अर्पित करें।